आज हम बात करेंगे अन्नकूत यानी गोवर्धन पूजा की दीपावली उत्सव के चौथे दिन कार्तिक शुक्ल पक्ष प्रत्मा को अन्नकूत का त्योहर मनाया जाता है इस पर्व को गोवर्धन पूजा के नाम से भी जाना चाता है इस दिन गौमाता और भगवान शुरी कृष्ण की पूजा करने का विधान है पुराणों के अनुसार ये पर्व द्वापर युग में आरंभ हुआ था इसी दिन भगवान शुरी कृष्ण ने पके हुए अन्न गोवर्धन और गायों की पूजा करके उन्हें भोग में लगाए थे इसलिए इस दिन का नाम अन्नकूर और गोवर्धन पूजा पड़ा इस दिन गोवर्धन की आकरती बना कर उसके समीब विराजमान कृष्ण के सम्मुक गाय और ग्वाल बालों की रोली चावल खूल जल मौली दही और तेल का दीपक जला कर पूजा और परिक्रमा की जाती है श्रद्धालो 56 प्रकार के पकवान रंगोली पके हुए चावलों को परवत के आकार में बना कर शुरी कृष्ण को अर्पित करते हैं और इसके बाद अपने स्वजनों और अतिथियों के साथ बाल गोपाल को अर्पित इस महाप्रसाद को भोजन के रूप में ग्रहल करत में अख्मा को भग्वान शुरी क्रिष्ण ने इंद्र के घमंड को तोड़ा था गोवर्धन पूजा के संबंध में एक लोग गाथा प्रचिलित है कथा ये है कि देवराज इंद्र को अभीमान हो गया था इंद्र का अभिमान चूर करने के लिए भगवान शुरी कृष् पूजा करते हैं जिससे अन्र की पैदावार होती है उससे हमारी गायों को चारा मिलता है यह सुनकर श्री कृष्ण बोले फिर तो हमें गोवर्धन परवत की पूजा करनी चाहिए क्योंकि हमारी गाएं वहीं चरती हैं इस द्रिश्टी से तो गोवर्धन परवत ही पूजिन देवराज इंद्र ने इसे अपना अपमान समझा और मूसला धार वर्षा शुरू कर दी प्रलै के समान वर्षा देखकर सभी ब्रजवासी भवान कृष्ण को कोसने लगे सबको लगा इनका कहा मानने से ही ऐसा हुआ है तब मुरली धर ने मुरली कमर में डाली और अपनी क कृष्ण की ये लीला देखकर और क्रोधित हुए वर्षा और तेज हो गई इंद्र का मान मर्दन करने के लिए तब शुरी कृष्ण ने सुदर्शन चक्र से कहा आप परवत के ऊपर रहकर वर्षा की गति को नियंत्रित करें और शेशनाक से कहा आप मेर बना कर पानी को प और उन्हें सब कह सुनाया ब्रह्मा जी ने इंद्र से कहा आप जिस कृष्ण की बात कर रहे हैं वह भगवान विश्ण की अवतार हैं पूर्ण पुर्शोतम नारायन हैं ये सुनकर इंद्र को अपनी भूल का एहसास हुआ उन्हें श्री कृष्ण से कहा प्रभु मैं आप को पहचान न सका इसलिए एहंकारवश भूल कर बैठा आप देयालू हैं मेरी भूल को क्षमा करें इसके पश्चात देवराज इंद्र ने मुर्ली धर की पूजा कर उन्हें भोग लगाया इस पौराणि घटना के बाद से ही गोवर्धन पूजा की जाने लगी ब्रजवा प्रकर्व को लंबी आयू और आरोगी की प्राप्ठी होती है साथ ही दारिद्रिका नाश होकर मनुश्य जीवन पर्यंद्द सुखी और सम्रुथ रहता है ऐसा कहा जाता है परेवा तिथि को लेकर यह भी माना जाता है कि यदि इस दिन कोई मनुश्य दुखी रहता है तो मानव का सीधा संबंध दिखाई देता है गोवर्धन पूजा में गोधन यानि गायों की पूजा की जाती है शास्त्रों में बताया गया है कि गाय उसी तरह पवित्र होती है जैसे नद्यों में गंगा गाय को देवी लक्षमी का स्वरूप भी कहा गया है देवी लक्षमी ज कुछ स्थानों पर गाय के गोबर से बनने वाले गोवर्धन को मनुश्या कार दिया जाता है और उसे पुष्पों लताओं से सजाया जाता है शाम को गोवर्धन की पूजा की जाती है पूजा में धूब दीप नवेत्य जल फूल फल खील बताशे चड़ाये जाते हैं किनाभी के स्थान पर एक कटोरी या मिट्टी का दीपक रख दिया चाता है फिर इसमें दूद दही गंगा चल शहद बताशे जैसी चीज़ें पूजा करते समय डाल दिये चाते हैं और बात में इसे प्रसात के रूप में बाट देते हैं इस दिन कुछ स्थानों पर संध् देतराज बली का पूजन भी किया चाता है कहीं कहीं पर दस्तकार और कलकार खानों में कारे करने वाले कारीगर भगवान विश्व कर्मा की पूजा भी करते हैं इस दिन सभी कलकार खाने पूनता बंध ही रहते हैं घर पर कुटीर उद्योग चलाने वाले कारीगर भी काम नहीं करते भगवान विश्व कर्मा और मशीनों के साथ साथ उपकरनों का दुपहर के समय पूजन किया जाता है वाइट इंक एंटर्टेन्मेंट की दीप महतसव शंकला की चौथी कड़ी में आज हमने अनुकूर यानि गोवर्धा फूजा के बारे में बात की अगली कड़ी में पाँचवे दिन के तिवहार यमदूतिया यानि भाई दूज के महत्व और इससे संबंधित मानेताओं के बारे में बात करेंगे देखते रहे वाई टेंक एंटर्टेन्मेंट इसे लाइक करें सब्सक्राइब करें और अपने कॉमेंट्स की दें धन्यवाद ज्योति पर्व दीपावली आपके लिए शुप हो मंगल मैं हो हापी दिवाली